बिसमिल्ला रॉप्मान रॉभाहीम स्टुडेंट्स कैसे हैं अब होप आप सब खरीत होंगे तो आज हम क्वेस्टन स्टार्ट करने वाले हैं एक्सराइज 2.1 का डिफरेंशेशन चैप्टर है क्वेस्टन नमबर सेवन ठीक है जी तो क्वेस्टन को जरा चेक करने आर्क करते हैं अज़ कर तू एक्सप्च को मैं ऐगर ऊपर ले जाया हूं एक्स की प्रव overlapות इन है ओपड़ेंगी तो यह नेकिटीव मैं हो जाएगी तो यह निक्टीयमत्ग तो नेक्टीव माँ ओ स्टॉएब्स श्टार म्रोग मैं इसको य श्लेस को याइक दितन तो आगे क्या करते हैं हम वही चेंज करते हैं कि जो dependent variable है उसमें अगर डल वाई चेंज करेंगे तो obviously जो independent variable है उसमें डल X चेंज आएगा ठीक है जी तो इसी तरह हम वही चेंज करते हैं जो हम with the help of first principle हम question solve करते हैं वही करेंगे ठीक है जी तो यहाँ पर आजाएगा X प्लस डल X की पावर माइनस 4 ही रिखा जाएगा तो आगे चलते हैं तो यहाँ पर आपने क्योंकि डल वाई में चाहिए होता है तो Y को दर माइनस मिले जाते हैं X प्लस डल X माइनस 4 माइनस कवाई करी तो माइनस वाई बीसिके लिए हमारे पास क्या है वह यह वा निए आगे सिक मीनज की पावर कि उए थिए अजरकल को फ्क्थ शनल या कि पावर माइनस 4 माइनसwewen निस 2L माइनस 4 ओके जी तो आगे क्या करते हैं आगे हमारे पास जो इन दोनों चीज़ों में से कामन आ रहा है वो टू एक्स की बावर माइनस फूर है इसका भी वही है ठीक है तो ये कामन ले लेते हैं तो एक्स की बावर माइनस फूर हम जब कामन लेते हैं तो यहां पर आता है वान प्लस मारे पास आ जाता है डेल एक्स बाइ एक्स और इदर माइनस ठीक है जी तो यह मारे पास common आ जाता है अगर हम 2x common ले लेते हैं ठीक है तो आगे यह shape देख लें यह वही यह बन रही है जो हम start करते होते थे अक्सर आपको बता है binomial theorem में क्या होता था के x-1 की power n बिलफर्स हो जाती थी तो इसको हम expand करते थे with the help of binomial theorem वो आपको इदर मैं दे दूँँगा binomial theorem के बारे तो इसको मैं directly expand कर देता हूँ इसको आपको याद करना पड़ेगा binomial theorem को खास दोर पे तो सबसे पहले तो मैं यह करता हूँ के 1 आ जाएगा प्लस मैं direct expand कर रहा हूँ ठीक है तो आपने इसको बार बार करना है तो आपको इसके बारे में पता चलेगा माइनस 4 माइनस 1 वाय तुक फिक्टोरियल डेल एक्स पाय एक्स का स्केयर प्लस तो एस इस जी चलता जाएगा और मारे पास आएगा न पे माइनस 1 तो यह मारी ज्यकेट क्लोज हैगी आगे मारे पास इन दोनों में से del x common आ रहा है del x और x जो है न वो common आ रहा है सब में तो common में ले लेता हूँ ठीक है और सबसे पहले यह देखें यह minus 1 और यह plus 1 का यह cancel out हो जाएगा ठीक है बाकी मारे पास यह values बचेंगी तो यह 2x की power minus 4 और जो common हमें लिया del x by x जो हमने काम ले लिया है इधर मेरे पास minus 4 बचेगा plus यह बचा कि हमारे पास minus 5 minus 4 minus 5 तो का फिक्टोरियल और यहां पर del x by x plus as it is चलता जाएगा ठीक है अब हमने आगे जो next step करना होता है जो यह होता है कि हम divide करते हैं both side पे del x के साथ जो हमने first principle में करता हो है करते हैं third step में यह करते हैं कि del y और del x जो है divide करते हैं 2 x कावर माइनस 4 del x by x यहां पर यह जो है ना del x के साथ divide कर लेते हैं बाकी आगे वो सारी हमारे पास expression आव लिख ले minus 4 minus 5 by 2 का फिक्टोरियल del x by x plus यह continuous आगे चलता है और यहां पर close जाता है आगे देखिएगा कि del x del x से cancel out हो जाता है ठीक है जी और हमारे पास यहां तक value clear यह x प्लस में प्लस है दर उपर जाएगी तो माइनस हो जाएगी तो यह आजएगी 2 x की पावर माइनस 5 जी तब आगे क्या करता हूं करता हूं यह हूं के जनाब जो हम करते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल के रूँ से हमने लिम्ट लेनी ते है del x पोचे स्टू जीरो ठीक है जी minus 5 by 2 का फिक्टॉरिया x और मेरे बास यह कांटिव है ठीक है जी और आगे 4 step है मेरे बास लिम्ट लेते हैं जी del x पोचे स्टू 0 तो del y over del x is equal to लिम्ट del x पोचे स्टू जीरो 2 x की बावर minus 5 minus 4 plus minus 4 minus 5 by 2 का फिक्टॉरिया इसकी जगा पर जब 0 आता है x तो यह सारी जो आगे हमारे first term जाती है वह सब को 0 कर जाता है और आपको यह भी इलम होगा के जो लिम्ट del x पोचे स्टू 0 del y over del x जो हता है वो d y by dx के बरावर होता है इसको इस तरह राइट कर सकते हैं ठीक है जी तो d y by dx जो हमारा derivative आएगा वो हमारा आएगा क्या आएगा 2 x के बावर माइनस 5 माइनस 4 आजएगा ठीक है बाकी टरम्स जो हैं वो del x पोचेस के बज़ए से 0 भी यह भी तरम आगे जो टरम स्केर में हैं मतलब वो सारी जो टरम्स होंगी न 0 हो जाएगा मरे पास जी बच्चेगा तो यह हमारा आएट एट एक्स टिवार माइनस 5 इसको हम यह भी लग सकते हैं x टिवार 5 तो यह है हमारा derivative चलते नेक्स क्वेस्टन कि लिए तो यह हम उसी रूल से हम स्टार्ट करते हैं कि इसको लेट कर लेते हैं यह यह है x प्लस 4 की पावर 1 बाई 3 है ठीक है जी तो अगर जब dependent variable में हम y जो है हम change कर लेते हैं तो obviously जो independent variable में पर करेंगे तो dependent variable में भी change obviously आएगा ठीक है जी तो अगर हम independent variable में y change कर लेते हैं तो जो independent variable है उसमें भी change आएगा change आजएगा 4 1 by 3 ठीक है जी आगे देखते हैं जनाब क्या होगा था हमें चुके इस साइट पे y चाहिए होता है तो यह हमारे बास क्या बचेगा x plus 4 1 by 3 minus y y की value put कर लेते हैं minus वो यह है इसकी value वो क्या है x plus 4 की पावर 1 by 3 आगे हमने क्या किया आगे जनाब यहां तक हमारी क्लिजर हो गया अब आप चेक करें तो हमारे पास जो चीज़ें आ रही है चुके यह भी plus है यह भी plus है तो हमारे पास यह सकता है एक-प्लस-4 प्लस-đल एप्स की पावर 1 by 3 minus x plus 4 की पावर 1 by 3 ओके जी अब इन में से x plus 4 की पावर 1 by 3 जो हम कामन ले सकते हैं बोच साइड पर तो कामन ले देते हैं अकर इस साइड एधर इन दोनों में से कामन student इन दोनों में से इक रख जब लेंगे तो मेरे पास बच्चे का 1 प्रफ इसकी जगब पर वाण आजाएगा फिरम पर बचेगा हूं पर बच्चे गार डल एक्स ब्लस फोर ठीक है इसकी पावर सेम रहेगी वह क्या है 1 by 3 माट अचारी स्ट्ट्ट इसको हम एक्स्पैंड करेंगे विद अप आफ बाइनमेल थीरम ठीक है जी तो बाइनमेल थीरम के हल्प से जब हम इसको एक्स्पैंड करने की ट्राइ करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारे पास बचे रहा इसको हम वही सूल से करेंगे जो हमने क्वेस्टन नमबर सैम हमें किया था ठीक है तो यह मर बास आजेगा प्रस्ट पूर है इस प्रस्ट पूर है इस प्रस्ट पूर आप ट्राइब तो प्रस्ट प्रस्ट को ने चलता जाएंगे और थे कि अड़ स्टोय थेक्टोग इन आग तो यह मुद्क करी तो हमता हुआ जाख यह मूद्क करेंगे जाए हम ठीक है तो आगे क्या पास क्या जीज़ आजाएगी, x plus 4 कि पर 1 by 3, 1 by 3, del x over x plus 4, यह कामन आसकता, बिसकली दोनों मेंसे तुझी यह कामन ले लेंगे, फिलेव टॉट में, ठीक है जी, 1 by 3, तो यह जाएगा 1 minus 3, minus 2 by 3, 2 का फिक्टोरियल, del x over x plus 4 की पावर स्केर, plus you can stop chalda there to get it we are working on x plus 40 power 1 by 3 or your common object that del x over x plus 4 together to your common oliva police expression is a but you go 1 by 3 plus 1 by 3 minus 2 by 3 and 2 victoria for each of us minus 1 by 4 second first step हो यह होता है तो उसके बाद हमने second step भी करना होता है कि हमने डल य बनाना होता है बाइक को दर ले जाते हैं माइनिस करते हैं third step में यह होता है कि हमने जो डल x है उसको डिवाइट करना है बोट साइट पर ठीक है जी तो we divide डल x बोट साइट plus 4 1 by 3 इसकी डल x over x plus 4 तो हमने divide करना है 1 over डल x के साथ ठीक है जी बाक्की वो सारी चीज़ें सेम आएंगी 1 by 3 minus 2 by 3 सुरी यह थोड़ा clear हो जाएगा तो का फिक्टोरियल जाल x over x plus 4 चलता जाएगा ठीक है यहां पर यह चैंसल आउट हो जाएंगे चैंसल आउट होगा तो यह x plus 4 जो पॉस्टिव में ऊपर जाएगा नेक्टिव में जाएगा तो जब नेक्टिव में पावर में चैंसल करेंगे तो यह हमारे पास पावरा जाएगी माइनस तो बाइट 3 x plus 4 1 by 1 by 3 minus 1 हमारे पास बचे का किया 1 by 3 आगे आजाएगा प्लस 1 by 3 minus 2 by 3 2 का फिक्टोरियल डेल एक्टोर, x plus 4 एक्टीनी चलता जाएगा और bracket close आ जाएगा यह इसको करेंगे तो यह minus 2 by 3 हाजाएगा x plus 4 की पावर minus 2 by 3 आगे हमारा चोचाफा स्टेप होगा कि हमने लिमिट लेने हैं इसको परने complete का लिए ताँ 2 by 3 2 का फिक्टोरियल देल x over x plus 4 यह continue चलता जा रहा है यहांगर प्रेक्ट क्लोज हो जाएगी आप हमने करना किया लिमित लेनी है देल x approaches to 0 तो देल y over देल x is equal to देल x approaches to 0 x plus 4 की पावर मादस 2 by 3 1 by 3 plus आगे यह सारी एक्स्प्रेशन जो है यह जिरो हो जाएगी यह आगे भी 0 हो जाएगी ठीके तो 1 by 3 मारे पास बचेगा तो x plus 4 की पावर माइनस 2 by 3 यह आगे 1 by 3 ठीक है जिनाप अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं 1 by 3 x plus 4 की पावर 2 by 3 तो यह हमारा answer है और जो इसकी जगापर है वह हम पिछले question बता सकता हूं कि इसकी जगापर d by by d export करनेंगे ठीक है तो यह हमारा first principle से यह question साल हो है अगे इसको स्टार्ट करते हैं इसको लेट कर लें y is equal to x के बावर 3 by 2 तो जब independent variable में del y चेंज करेंगे तो विसलिए जो independent variable है उसमें del x चेंज आएगा ठीक है और चुक्क हमें del y चाहिए होता है तो del y y कुदर जाएंगे तो माइनस हो जाएगा तो x plus del x के बावर 3 by 2 minus y ठीक है जी del y is equal to x plus del x 3 by 2 और y की वेली क्या है? x के बावर 3 by 2 3 by 2 ठीक है इन दोन में से xy x के बावर 3 by 2 कामन आजकता है तो कामन लें 3 by 2 कामन देने हैंगे 1 plus del x की पावर x इसके पावर 3 by 2 आएगी माइनस 1 आजक है ठीक है जी ये मारे पाउस कामन आजक है आगे मेरे पाउस जनाब ये फिर पाईनों मिल थ्योर्म बाली शेप बन रही है 1 plus del x over x की पावर 3 by 2 3 by 2 आजक है ठीक है जनाब आगे इसको इसको एक्सपैंड कर लेते हैं अब कोड़ टुबाए नोमेल थ्योर्म से इसको इसको एक्सपैंड करेंगी तो वही जो हम रोल से कहते हैं वही हता है के x positive आगया प्लस पावर आजाती है फिर आगे मारी जो second term होती है वह है del x over x ठीक है जी plus आगे 3 by 2 3 by 2 minus 1 by 2 का विक्टोरियल और second term यह वहले term है इसका स्केर आजाता है घ्न लेक्सवर एक्स का स्केर फ्लस यह चलता जाता है और यह one minus प्यागे फार्म खतम हो जाती है और यह cancel out हो जाती है ठीक है यह हमने बाईनोमेल थिरॉम्स एक्सपैंड किया है तो बार बार आप उसको जब practice करेंगे तो इंचाला आप इसमें clear कर दियेंगे मायर हो जाएंगे तो यह मेरे पास आ जाएगा 3 by 2 del x over x यह कामन आ सकता है चुक्क है इसका square यह है तो यह इन दोने में से कामन आ जाएगा प्लस 3 by 2 यह आ जाएगा जिना आब 3 minus 2 1 by 2 2 का फिक्टोरिय देल x over x काउंटीन चलता जाएगा ठीक है जी आगे मैंने कामन लेना है वो क्यामन क्या निकल रहा है del x over x का कामन आएगा आगे जाएगा 3 by 2 plus 3 by 4 by 2 का फिक्टोरिय देल x और del x ही रहेगा ठीक है जी इसके रता है एक कामन आ जाएगा देल x बचेगा plus continue positive promise आगे देखें जी हमारे पास जो थर्ड स्टेप आगे थर्ड स्टेप में हम करते हैं कि जो डेल x है उसके साथ डिवाइट कर लिए बोट साइट पर एक्स की बाहुत रिए टू डेल एक्स ओवर एक्स वन ओवर डेल डेल एक्स आगे वही टर्म सारी लिखनेंगे थ्री बाइफ वर टू का फिक्टोरियल डेल एक्स अवर एक्स प्लाइस कांटिने चलता जाएगा ठीक है यह यह कैंस्ट आउट हो जाएगा यह आगे वहारा फॉर्स टाप होता है फॉर्स टाप में हम यह करते हैं किए टेक लिएमेट डेल एक्स पॉचिस तो जिरो देल वाय और डेल एक्स इस एकšली टू के मरत यो फटी बाइटो यह मेरे पास एक्स है ना तो एक्स प्लास में 있는 सीघा तो माइने स्थे करेंगी and हमने चुके limit जो है apply करनी है 3 by 2 है 3 by 2 है plus आगे ये del x है del x की जिगाप पर जब हम 0 put करते हैं तो ये सारी farm 0 हो जाएगी तो आगे obviously ये 0 होता चला जाएगा तो ये farm खत्म हो जाएगी x में से minus करेंगे तो ये minus हमारा 1 by 2 बच जाएगा x की power 1 by 2 और यहां पर मारे पास आएगा 3 by 2 ठीक है जी इसका अंसर मारे पास आएगा 3 by 2 x की power 1 by 2 ये हमारा अंसर है ठीक है जी तो हमारा question होगा complete